Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं सुजाता, आप देख रहे हैं MOMMYSDIARYHINDI, सीखो तो पूरा सीखो। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि बच्चों के जो Unwanted hairs होते हैं, यानी कि बच्चों के फोरहेड पे, शोल्डर्स पे या उनके हाथों पे, पैरों पे जो एक्स्ट्रा हेयर्स होते हैं, छोटे-छोटे रोएं होते हैं, उनको हम कैसे हटाएं। तो मैं बेसिकली एक आटे की लोई बनाना आपको सिखाऊंगी जो आपको आपकी हेल्प करेगी आपके बच्चे के Unwanted hairs को रिमूव करने में। जब भी, भी आप ये होम रेमेडी या ये आटे की लोई यूज़ करेंगे, उससे पहले आपको तीन इंपॉर्टेंट बातें हैं जो ध्यान रखनी है। सबसे पहले आपको बच्चे को मसाज ज़रूर करना है। जब भी आप बच्चे के जो बाल हैं, एक्स्ट्रा हेयर्स हैं, उनको हटाना, हटाना चाहती हैं या उनके ऊपर कोई भी पेस्ट या उबटन लगाना चाहती हैं, सबसे पहले आपको बच्चे को मसाज देना है। बिना मसाज के बच्चे के ऊपर कभी भी कोई उबटन नहीं लगाना है, नहीं तो बच्चे को जो है एलर्जी हो जाएगी, स्किन पे रैशेज़ भी हो सकते हैं। और दूसरी इम्पॉर्टेंट बात है, हर बच्चा जैसे अलग होता है, किसी बच्चे को हो सकता है ये सूट करे और किसी को हो सकता है ना भी सूट करे। तो सबसे पहले जब आप फर्स्ट टाइम बच्चे को ये ट्राई करेंगे तो पहले एक पैच टेस्ट कर लीजिएगा। आप बच्चे को यहाँ पे हाथ पे लगा सकते हैं, एल्बो पे लगा सकते हैं, नी पे लगा सकते हैं, घुटनों पे। पहले फर्स्ट टाइम आप वहाँ पे लगा के चेक करें, अगर बच्चे की स्किन रेड हो जाती है या बच्चे को छोटे-छोटे दाने आ जाते हैं, रैशेज हो जाते हैं, तो मतलब बच्चे को ये सूट नहीं कर रहा है, तो आप ये ट्राई ना करें। वैसे बहुत कम ऐसे चांसेस हैं कि ये बच्चे को सूट ना करे। और तीसरी इम्पोर्टेंट बात ये है कि चेहरे के लिए और नीचे की बॉडी के लिए हमेशा एक ही उबटन या सेम लोई आप यूज़ ना करें, क्योंकि जो हमारा बाकी बॉडी होती है उस पर बहुत सारी मिट्टी या गंदगी होती है, और अगर आप वही सेम आटे की लोई चेहरे पे भी यूज़ करेंगे तो वो सारी गंदगी बच्चे के चेहरे पे भी चिपक जाएगी और पोर्स के थ्रू अंदर भी जा सकती है। तो इसको हमेशा आपको चेहरे पे अलग से यूज़ करना है और बॉडी के लिए अलग से यूज़ करना है। अगर आप ऐसा करेंगे कि पहले चेहरे पे लगाएंगे बाद में बॉडी पे, तो बच्चा चिड़चिड़ा हो जाएगा, क्योंकि चेहरे पे उन्हें कुछ भी लगवाना पसंद नहीं होता। तो इसके लिए बेस्ट सोल्यूशन ये है कि आप इस जो मैं अभी आपको लोई बताने वाली हूँ इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर लीजिएगा। एक पार्ट आप सिर्फ बच्चे के चेहरे पे यूज़ करेंगे और दूसरा पार्ट बच्चे के बॉडी के लिए यूज़ करेंगे। तो चलो अब देखते हैं कि ये आटे की लोई हमें बनानी कैसे है। और ये आटे की लोई बनाने के लिए मैंने लिया है गेहूं का आटा और थोड़ा सा हल्दी और थोड़ी सी मलाई। इन सब चीज़ों को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको हमें एक बिल्कुल ऐसे ही गूंदना है जैसे हम रोटी का आटा गूंथते हैं, बिल्कुल एक सॉफ्ट आटा गूंथना है। आप इसमें मलाई की जगह जो है दही भी ले सकते हैं, दही भी बहुत अच्छी होती है, लेकिन मलाई का ये फ़ायदा है कि मलाई बहुत अच्छा मॉइस्चर आपके बच्चे की स्किन में लेके आएगी, बच्चे की स्किन ड्राई नहीं होगी। और तो आप मलाई लेना चाहें मलाई लें, दही लेना चाहें दही लें, लेकिन घर की बनी दही हो और मलाई भी घर की ही हो। आप कच्चा दूध भी ले सकते हैं, लेकिन जनरली बच्चों को कच्चा दूध जो है वो बिल्कुल सूट नहीं करता है, रैशेज हो जाते हैं। तो अब इसको हम एक अच्छे से आटे की फॉर्म में ले आएंगे।
ये देखिए अच्छी सी आटे की लोई ये बन गई है। अब इससे जो है आप इसको हम दो पार्ट्स में तोड़ लेंगे, एक पार्ट बच्चे के चेहरे के लिए और दूसरा पार्ट बच्चे की बॉडी के लिए। लोई को आपको अच्छे से सर्कुलर मोशन में यूज़ करना है और धीरे धीरे करके आपको बच्चे के जहाँ जहाँ एक्स्ट्रा हेयर्स है वहाँ से इसको मसाज करना है। तो बच्चे को जो है बहुत ज़्यादा रगड़ के नहीं करना है और बहुत पतला पेस्ट बना के भी यूज़ नहीं करना है। बिल्कुल जैसा मैं आपको दिखा रही हूँ, एक सॉफ्ट सी लोई जैसे हम रोटी बनाने के लिए यूज़ करते हैं वैसी ही आपको यूज़ करनी है। इससे जो है बॉडी का ब्लड सर्कुलेशन भी अच्छा होगा, इसमें मलाई है तो उसका जो है स्किन को मॉइस्चर भी मिलेगा और हल्दी है तो वो भी बच्चे का जो है स्किन पे जो है डेड स्किन सेल्स हैं वो भी सब निकलेंगी और हल्दी की वजह से बच्चे का जो है टैनिंग भी दूर होगी और गेहूं का आटा जो है वो बच्चे की एक्स्ट्रा हेयर्स को रिमूव करने में हेल्प करेगा। अगर आपके बच्चे की एक्स्ट्रा सेंसिटिव स्किन है तो आप मसाज के बाद जब ये लोई लगाएंगे तो इसको डायरेक्टली मत लगाना, एक बाउल में घी या ऑयल जो भी आप मसाज के लिए लेते हैं वो ले लेना और इस लोई को उसके अंदर डिप करके फिर बच्चे को जो है आप मसाज देना। अगर तो ये आप ट्राई करके ज़रूर देखना, ये बहुत इफेक्टिव होता है बच्चे के एक्स्ट्रा हेयर्स को रिमूव करने के लिए। और अगर बच्चे को सूट ना करे तो प्लीज़ इसको रोक देना, इसको यूज़ मत करना। I hope मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और इससे आपकी हेल्प हो, ये मुझे उम्मीद है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेके आती रहूँगी। तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहें, अपने बच्चों का ध्यान रखें।